दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि MBA फर्स्ट सेमेस्टर में आए अपनी Design Thinking एग्जाम की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। देखिए दोस्तों ये बहुत ज़्यादा मतलब कि एक कॉमन क्वेश्चन है कि किस तरीके से Case Study को सॉल्व किया जाए। यहाँ पर मैं आप लोगों को आज लाइव दिखाऊंगा किस तरीके से आपको Case Study को सॉल्व करना है, ठीक है, जिससे आपको एकदम सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। कैसी भी Case Study आए आपको उससे डरना नहीं है, ठीक है, और आपको उसमें कुछ ना कुछ तो लिख करके ही आना है, मतलब कि कुछ मतलब कि कुछ नहीं से मतलब कि कुछ भी ऐसा नहीं लिखना है जो कि रिलेवेंट ना हो, आपके टॉपिक से आपकी प्रॉब्लम से रिलेटेड होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए मैं आप लोगों के सामने एक Case Study लेता हूँ। I hope कि यहाँ पर से जो भी टेक्सटेड एरिया है वो आपको सही से दिख रहा होगा। अगर नहीं दिख रहा है तो उसका रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए अपने जो भी मोबाइल फ़ोन स्क्रीन का, तो उससे आपको एकदम क्लियर दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो कि क्या लिखा हुआ है कि आपको इसमें से कभी कभार ऐसा पूछा जाता है, मान लो तीस नंबर की Case Study आती है, तीस नंबर की Case Study का मतलब आप समझते हो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है Case Study. हम लोग डरते हैं कि Case Study क्या है, मतलब कि फालतू में है ना, बट यहाँ पर देखो अगर कोई भी बच्चा है, अगर कोई भी बच्चा उसका दिमाग शार्प है, अगर उसने ज़्यादा अच्छे से प्रिपरेशन नहीं भी करी है, तब पर भी अगर वो तीस नंबर की Case Study को सॉल्व करके आता है ना, तो अगर गिरी से गिरी हालत में उसके अगर मान लो पंद्रह मार्क्स भी आ जाते हैं, पंद्रह से सोलह मार्क्स भी आ जाते हैं, तो सोचो कितनी बड़ी बात होगी ना। वो क्वेश्चन तो जो लिखेगा वो लिखेगा ही, और साथ में तीस में से अगर पंद्रह मार्क्स आ रहे हैं तो हाफ फिफ्टी परसेंट हो गया है ना ऑलमोस्ट। तो इसको अच्छे से लिखना, लिखो और अच्छे से लिख करके आओ, जिससे कि जो भी प्रेजेंटर का प्रेजेंट करने का तरीका आना चाहिए और आपको सॉल्यूशन कैसा भी दो है ना। इसका जो सबसे बढ़िया एक अच्छी खास बात होती है वो यही होती है कि इसमें दोस्तों आपके मार्क्स नहीं कटते हैं, इसमें आपके जो मार्क्स होते हैं वो आपको मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश की जाती है, बस आपका वे ऑफ प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए। जैसे कि आपका लिखने का स्टाइल ऐसा नहीं कि इसमें बहुत सारे पेजेस भरो, दो चार छः पेजेस भरो, पंद्रह मार्क्स का है, तो इस तरीके से नहीं, आपको सामने वाले को बात समझानी आनी चाहिए, ठीक है। हम और यहाँ ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसको डेढ़ से दो पेज के अंदर लिख सकते हैं, इसको कवर कर सकते हैं ना, क्योंकि Case Study में ऐसा कुछ नहीं रहता कि बहुत ज़्यादा उसको बढ़ा करके बताया जाए, कुछ आपके पास में सॉल्यूशन रहते हैं उनको अच्छे से बताओगे तो यहाँ पर हो जाएगा। तो चलो देखते हैं यहाँ पर जो भी लाइव Case Study है एक मतलब हम लोगों ने यहाँ पर लिया हुआ है, तो देख सकते हो यहाँ पर जो सबसे फर्स्ट नंबर पे क्या लिखा हुआ है कि सपोज अ सिचुएशन, एक सिचुएशन है कि where a company faces a problem of attrition. Attrition का मतलब आप समझते हो कि संघर्ष, संघर्ष या मतलब इसको हिंदी में सर्च करोगे तो इसका मतलब ये होता है कि दोस्तों एम्प्लॉय वहाँ से छोड़ छोड़ के कंपनी को जा रहे हैं, ठीक है। एक सिचुएशन है जहाँ पर से जो कंपनी है उसको एक प्रॉब्लम फेस कर रही है अट्रेशन की, ठीक है। So where high quality employees leave the organisation, जहाँ पर से हाई क्वालिटी के जो भी लोग हैं जैसे एच ओ डीज़ हो गए या फिर जो इंजीनियर्स हो गए, सीनियर इंजीनियर हो गए, तो ये लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, क्या कर रहे हैं, लीव कर रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ करके जा रहे हैं। Mainly after the appraisal cycle, मतलब कि अप्रेजल साइकिल का मतलब जैसे कि अप्रैल जब लगता है और जब उनका मतलब जब उनको वो मिल जाता है, जैसे कि अप्रैल लगने के बाद में क्या होता है, सभी जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको, उन सभी लोगों को क्या होता है, एक प्रमोशन लेटर मिलता है। जब भी आप इंडस्ट्री में काम करोगे तो आपको ये चीज़ पता चलेगी, जब अप्रैल जैसे ही लग जाता है तो उन लोगों को, आप लोगों को क्या मिलेगा वहाँ पर से एक प्रमोशन लेटर, मतलब कि हर साल आपका कुछ ना कुछ अमाउंट जनरेट होता है, मतलब हर साल कुछ आपका अमाउंट बढ़ाया जाएगा। तो वही चीज़ है कि अप्रेजल, अप्रेजल साइकिल, मतलब कि एक अप्रैल की जो भी साइकिल होती है उसके बाद में वहाँ पर से क्या मिलता है आपको, कुछ ना कुछ चीज़ मिलती है, जैसे मतलब प्रमोशन लेटर मिला या आपकी सैलरी में इंक्रीजमेंट हो गया तो सैलरी में आपका जो इंक्रीमेंट होता है वो भी लिखा होता है। तो इससे क्या होता है बेनिफिट लोगों को, एम्प्लॉयज़ को ये बेनिफिट होता है कि अब उनको अप्रेजल साइकिल मिल गया तो अब वो क्या करेंगे कि दूसरी जगह पर जा कर के अच्छी पोस्ट पर से अप्लाई कर सकेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी ले सकेंगे ना। क्योंकि अगर अप्रेजल साइकिल के पहले मान लो उन्होंने मार्च में कंपनी को छोड़ा, तो मार्च में अगर वो छोड़ेंगे तो क्या होगा कि उनकी उनकी सैलरी मान लो कि किसी की सैलरी पाँच हज़ार है, ठीक है, वहीं पर अगर उसने अप्रैल में छोड़ा तो वो छः हज़ार में छोड़ता है, ठीक है। तो जब वो कम, दूसरी कंपनी में जाएगा तो छः हज़ार दिखाएगा तो ज़्यादा अच्छी बात रहेगी ना, उसको छः हज़ार के बदले मान लो सात हज़ार मिलेगा, आठ हज़ार मिलेगा, लेकिन अगर वो पाँच हज़ार दिखाएगा तो उसको कम पैसे मिलेंगे। तो इस वजह से अप्रैल होने तक का सब कोई वेट करता है और उसको क्या करते हैं, अप्रैल से जाने लगते हैं, मतलब कि अप्रैल से छोड़ छोड़ करके जाने लगते हैं जैसे वो साइकिल कंप्लीट हो जाता है। So as the result, as a result the company loses its valuable human resources. इससे इसका रिजल्ट ये निकल रहा है कि जब वो कंपनी छोड़ छोड़ करके जाते हैं तो इसका यही रिजल्ट निकलता है जो उनके वैल्यूबल ह्यूमन रिसोर्स है, मतलब कि जो उनके कर्मचारी हैं वो सारे लोग क्या कर रहे हैं कि अ, अ, सभी लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग छोड़ के जा रहे हैं और कंपनी को इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो and suffer from an overhead extra cost of training the new employees. अब देखो, अब जब वो चले जाएंगे, मान लो कि कोई एक इंजीनियर पोस्ट पर कोई बंदा है, ठीक है, तो उसकी अगर वो छोड़ करके चला जाएगा उसकी जगह जाहिर सी बात है आप दूसरे नए बंदे को हायर करोगे। तो वहाँ पर से देखो क्या होगा कि वहाँ पर से उसके लिए एक्स्ट्रा ट्रेनिंग की कॉस्ट। अब ऐसा तो नहीं है कि कोई भी आएगा और आकर के आपका डायरेक्ट ऑर्गेनाइजेशन के सारे काम संभाल लेगा, उसको भी ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ेगी। अब जो ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ेगी तो इट टेक्स टाइम. एक तो इसमें सबसे बड़ी बात है कि इसमें क्या होगा, ट्रेनिंग को देने में टाइम भी लगेगा और टाइम के लगने के साथ साथ में आपको क्या करना पड़ेगा, attention additional human resource in the form of trainer, है ना, मतलब कि जो भी आपको एक अमाउंट फिक्स होगा वो भी पे करना होगा, जो ट्रेनर होगा उसको भी एक अमाउंट आपको देना होगा, which adds to the company's cost, जिसमें से जो कंपनी की कॉस्ट है इससे क्या होती है, बहुत ज़्यादा बढ़ती है। अब हर एक कोई, हर एक बंदा आएगा, हर एक कोई नया एम्प्लॉय आएगा तो उसको भी आप ट्रेनिंग प्रोवाइड करोगे। ट्रेनिंग को प्रोवाइड करने के साथ साथ में आप क्या कर सकते हो, वहाँ पर ट्रेनर को भी अपने कुछ पैसे दोगे उसको ट्रेंड करने के लिए, उसके बाद में वो छोड़ करके भाग जाए कंपनी, आपका बेनिफिट भी ना करवाए, तो इससे आपको क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा नुकसान तो होगा ही ना कंपनी का। So how would you use design thinking, किस तरीके से आप Design Thinking को करोगे कि design a plan to contain attrition in the company and reduce reduce training का कॉस्ट, किस तरीके से आप ट्रेनिंग को कॉस्ट को कवर करोगे, किस तरीके से ट्रेनिंग को कॉस्ट को कवर करने की कोशिश करोगे। अब देखो यहाँ पर से इसको मैंने काफ़ी ज़्यादा टाइम लगाया हुआ है, ठीक है, तो अभी इसमें आपको थोड़ा सा और ज़्यादा समय देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर से एक बार में ही सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, तो इसमें आपको दो बार तीन बार जब तक का हो टाइम तब तक ही पढ़ना, एटलीस्ट आधे घंटे तो ज़रूर ही देना, आधे घंटे तीस से चालीस मिनट इसको ज़रूर से देना, क्योंकि तीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको जाहिर सी बात है अच्छे से अच्छे से समय दोगे, है ना, तो तीस से चालीस मिनट तक दो। और यहाँ पर देखो मैंने पढ़ा पढ़ने में इसको कितना समय लगा, यहाँ पर देखो छः से सात मिनट हो चुके हैं, अभी केवल हम लोग इसको पढ़ पाएँ, ठीक है। तो आपको थोड़ा पेशेंस रख करके बैठना होगा तभी, क्योंकि यही एक सिंगल वीडियो जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये है दोस्तों, दिस वॉज ऑल अबाउट कि क्या प्रॉब्लम है आपकी। प्रॉब्लम ये है कि कंपनी के जो भी लोग हैं, कंपनी की जो भी वैल्यूबल ह्यूमन रिसोर्स है, जो भी कंपनी के एम्प्लॉय हैं, वो लोग क्या कर रहे हैं, कंपनी को छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं, ठीक है। जैसे ही अप्रैल का साइकिल ख़त्म होता है, जैसे ही उनको एक्सपीरियंस लेटर मिल जाता है, जैसे ही उनकी सैलरी में इंक्रीजमेंट होता है, वो लोग क्या करते हैं, कंपनी को छोड़ करके भाग जाते हैं, ठीक है। और भागने का उनका ये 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 होता है, कंपनी को उसका नुकसान उठाना पड़ता है। एक तो उनको जो भी नए लोगों को हायर करेंगे तो उनको ट्रेनिंग की कॉस्ट पे करेंगे, है ना, ट्रेन ट्रेंड करेंगे उनको, उसके बाद में फिर वो रख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और सभी लोग क्या कर सकते हैं कि उनकी ट्रेनिंग की जो भी कॉस्ट है वो ज़्यादा लग रही है। और इससे क्या हो रहा है कि किस तरीके से इसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आप किस तरीके से क्या चीज़ को सजेस्ट करोगे कि ट्रेनिंग कॉस्ट को कम किया जा सके, ठीक है। तो ये है क्वेश्चन, आई होप कि समझ में आ गया होगा। और देखो अब यहाँ पर हम लोग इसको प्रॉब्लम को लिखना चाहते हैं, ठीक है। तो हमारा हमारा सॉल्यूशन कुछ अलग होगा, आप अपने तरीके से सॉल्यूशन दोगे, आप कुछ और दोगे, ठीक है। बट यही होता है, यहीं पर बात फंस जाती है कि वे ऑफ प्रेजेंटिंग, है ना, जो Design Thinking का जो भी मतलब कि कोई भी Case Study आए, किसी भी तरीके की Case Study आए, कोई भी सब्जेक्ट की Case Study आए, तो वहाँ आपकी वे ऑफ प्रेजेंटिंग की बात होती है, ठीक है। तो आपको किस तरीके से लिखना है, सबसे पहले को दोस्तों, दोस्तों अगर आप कुछ हेडिंग्स का यूज़ करके आप अगर चीज़ों को लिखोगे ना, तो आपको अच्छे से अच्छे मार्क्स ही मिलेंगे। हम ये तो नहीं बोलेंगे कि फुल मार्क्स मिलेंगे, बट यहाँ पर अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अगर आप वहाँ पर सबसे पहले प्रॉब्लम को देखोगे, प्रॉब्लम क्या है आपकी यहाँ पर, प्रॉब्लम इसमें ये है कि आपको यहाँ पर से क्या हो रहा है कि ट्रेनिंग कॉस्ट पे करनी पड़ रही है, कंपनी को नुकसान हो रहा है, है ना, क्योंकि इसके यहाँ पर से वैल्यूएबल जो भी एम्प्लॉयज़ है वो कंपनी को छोड़ करके जा रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम है, तो इसको आप अपने शब्दों में लिख सकते हो आसानी से, है ना।
और कहीं पर भी कोई भी दिक्कत की ज़रूरत पड़ेगी तो आप पैराग्राफ से वहाँ पर से देख करके एटलीस्ट प्रॉब्लम को तो आइडेंटिफाई कर ही सकते हो ना कि प्रॉब्लम ये आ रही है। अब ज़रूरी नहीं कि हर एक को हर एक Case Study समझ में आ जाए, है ना। ये तो Case Study मान लो सिंपल है, और भी कभी कभार बहुत ऐसी आ जाती कि समझ में ही नहीं आती, तो उनको भी किस तरीके से सॉल्व किया जाए, उनको भी उनको भी सॉल्व करने का यही है तरीका कि दो बार चार बार उसको बार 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 पढ़ो जब तक कि वो समझ में ना आए, ठीक है। जब वो समझ में आए तो उसके सबसे पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लो कि प्रॉब्लम क्या आ रही है, ठीक है। प्रॉब्लम को अगर आपने लिख दिया यानी कि आपका फिफ्टी परसेंट आपका काम खत्म हो गया। जब प्रॉब्लम आ गई समझ में तो यानी कि आपका फिफ्टी परसेंट काम खत्म होगा। अगर क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो उससे फिर आंसर देने का कोई भी फायदा नहीं, ठीक है। फिर यहाँ पर देखो एम्पैथी स्टेज, एम्पैथी मतलब कि अब इसमें आपको क्या करना है, इस स्टेज में आपको आकर के ये चीज़ों को बताना है कि आप एम्पैथी किस तरीके से करोगे। आप ये नहीं डायरेक्ट बताने लगोगे कि कंपनी जो है कंपनी को अपनी कॉस्ट इस तरीके से कम करनी चाहिए, उसको तो ट्रेनिंग ही नहीं प्रोवाइड करनी चाहिए थी, इस तरीके की कोई भी बात नहीं लिखोगे। एम्पैथी में आपको किसको पॉइंट ऑफ व्यू से बात रखनी है, जो भी उसके एम्प्लॉयज़ हैं जो कंपनी छोड़ करके भाग रहे हैं, जिनकी गलती है, अगर उनके पॉइंट ऑफ व्यू से उनके एम्पैथाइज करके आप बात लिखोगे ना, कभी भी कस्टमर, जैसे मान लो कस्टमर है तो कस्टमर की ही भले ही गलती हो लेकिन फिर भी उसके उसके उसकी तरफदारी करो, उसके मतलब उसके फेवर में बोलो कि जैसे मान लो यहाँ पर से जो भी कर्मचारी हैं उनकी गलती है, ठीक है, कंपनी को छोड़ करके वो लोग भाग रहे हैं, एम्प्लॉयज़ भाग रहे हैं, ठीक है, तो इससे क्या हो रहा है, नुकसान कंपनी को हो रहा है। तो इससे एम्पैथाइज करो कि उनके बारे में कुछ भी यहाँ पर बुरा बुरा नहीं बोलना है, कोई भी एम्प्लॉय के बारे में नहीं बोलना है कि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था या कुछ भी ऐसा। तो वहाँ पर आपको एम्पैथाइज में लिखना है पॉइंट नंबर वन कि एक तो उनकी क्या प्रॉब्लम हो सकती है, सैलरी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, दूसरी क्या हो सकती है उनको सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा है जॉब करते हुए, या फिर तीसरे नंबर में बात क्या आ सकती है उनका ओवर बर्डन है उनकी जॉब को लेकर के, ठीक है। इस तरीके से पॉइंट वाइज लिखोगे तो आपका जाए तो पेज भी भर जाएगा, और पेज भरने के साथ साथ में आपका क्या होगा, आपको भी जो एग्जामिनर होगा वो समझ में आएगा, ठीक है। तो एम्पैथाइज स्टेज में भी आपको पॉइंट वाइज एक दो तीन चार जिस जितने भी हो सकते हैं उस तरीके से एम्पैथाइज करके लिखना है। Then आपका solution का अल्टरनेटिव आता है। solution का अल्टरनेटिव देखो, अब solution का अल्टरनेटिव जैसे कि अब कोई भी प्रॉब्लम है तो कोई भी प्रॉब्लम का एक solution तो होगा नहीं, बहुत सारे solution हो सकते हैं, ठीक है। तो उसमें आपका अल्टरनेटिव देखना है, solution का अल्टरनेटिव अप्रोच नंबर ए, मान लो कि हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि हम यहाँ पर कर सकते हैं इंप्लीमेंट द बॉन्ड सिस्टम, मतलब कि एक हमने क्या पर लिखा, यहाँ तो मैंने शॉर्ट में लिखा है, आपको दो लाइन में आपका आ जाएगा, अच्छे से एक्सप्लेन थोड़ा करके लिखना, ठीक है, कि यहाँ पर implement the bond system, bond system को आप एक्सप्लेन करना। बॉन्ड सिस्टम का मतलब कि एक बॉन्ड होता है ना, जैसे कि कंपनियां होती तो बॉन्ड साइन करवा लेते हैं कि एक साल से पहले आप नहीं छोड़ सकते या फिर दो साल से पहले नहीं छोड़ सकते, तो इस तरीके से बॉन्ड सिस्टम को, तो बॉन्ड सिस्टम को करवाने का यही फ़ायदा होता है कि जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके मन में ये रहेगा कि चलो मुझे तो अभी दो साल यहाँ पर फिक्स रहना है, ठीक है। तो दो साल अगर वो फिक्स रहेंगे तो वो कोई कंपनी दूसरी देखेंगे नहीं, और जब वो देखेंगे तो उनको नई जॉब मिलेगी नहीं, है ना। तो यहाँ पर देखो कि अप्रोच नंबर ए यही होगा। Approach number B, approach number B में क्या आपका आ गया, मान लो कि deduction of the training cost, मतलब कि किस तरीके से कर सकते हैं कि deduction of the training cost, यानी कि यहाँ पर क्या बात है कि जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनकी उनकी सैलरी से उनकी क्या कर दो कि जो भी एक फुल और फाइनल होता है, सबसे लास्ट में जब कंपनी छोड़ कर के कोई भी आदमी जाता है तो उसका फुल और फाइनल होता है, तो उसमें आपको क्या करना है, ट्रेनिंग की कॉस्ट को काट देना है ना, जितनी भी ट्रेनिंग की कॉस्ट लगी, मान लो कि अगर उसका एक महीने की सैलरी बाकी है, एक महीने के अंदर उसके बीस हज़ार रुपये आने हैं बाकी है, ठीक है, तो जितनी आपकी ट्रेनिंग की कॉस्ट लगी उस बीस हज़ार में से काट करके उसको मान लो चौदह हज़ार ही दो, छः हज़ार रुपये आपने काट लिया ट्रेनिंग कॉस्ट को, ठीक है। तो एक ये भी हो सकता है, एक ये भी आपका अल्टरनेटिव हो सकता है। जितने भी यहाँ पर आपको कोई ये नहीं कि यही बेस्ट होना चाहिए, ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता है, जो जो आपके दिमाग में सॉल्यूशन है वो आप लिख सकते हो, ठीक है। आप फ्री हो, यहाँ पर जो कुछ भी सोचना हो वो सोचो, बट उससे टॉपिक से रिलेवेंट होना चाहिए। फिर यहाँ पर देखो अप्रोच नंबर सी, इसमें आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन इंटरव्यू, यानी कि कोई sorry resignation interview, resignation interview में अप्रोच नंबर सी में आप लिख सकते हो कि जैसे कि आप आ, कभी भी कोई भी बंदा छोड़ करके जा रहा है तो उसका उसका एक इंटरव्यू लो कि आप क्यों छोड़ करके जा रहे हो, आपकी क्या प्रॉब्लम है, आपकी क्या समस्या है, अगर आपसे सॉल्व हो सकती हो तो आप उसको सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हो, ठीक है। जैसे उसको मान लो उसको सैलरी कम मिल रही तो आप उसकी सैलरी को तो इंक्रीज नहीं कर सकते, बट हाँ आप उसको अच्छे से अच्छे इंसेंटिव प्रोवाइड कर सकते हो, है ना। तो ये हो गया। अप्रोच नंबर डी में आपका क्या आ गया, मान लो कि आपने आप, आपने एक और भी चीज़ें देखी कि प्रोवाइड ट्रेनिंग विदाउट सैलरी, है ना, कि न्यू जब भी नए एम्प्लॉयज़ आएंगे, जब भी नए लोग आएंगे कंपनी में काम करने के लिए, तो उनको ट्रेनिंग तो प्रोवाइड करो, उनको सिखाओ तो, लेकिन उसका मैं आपके सिखाने के दौरान में उनको कोई भी उनको सैलरी नहीं दो। तो ये सारी चीज़ें जितने भी सॉल्यूशन हो सकते हो सकते हैं ना, जितने भी दिमाग में आपके अंदर आए उस तरीके से approach C, approach D, E, F, G, है ना, इस तरीके से जितने भी आए उन सभी लोगों, उन सभी चीज़ों को लिखो। अब यहाँ पर यह भी हो सकता था जैसे कि आपको वहाँ पर ट्रेनिंग की कॉस्ट ही तो कम करनी है, तो ट्रेनिंग की कॉस्ट करने के लिए और भी वेरियस वेज हो सकते हैं, जैसे कि आप कोई ऑफलाइन ट्रेनर ना प्रोवाइड करो, आप ऑनलाइन सारी वीडियोस को रिकॉर्ड कर सको, है ना, तो ऑनलाइन वीडियो को भी रिकॉर्ड करके आप क्या कर सकते हो, ट्रेनिंग की कॉस्ट को सेव कर सकते हो, या फिर किसी भी एक ऐसे पर्सन को हायर कर सकते हो ट्रेनिंग देने के लिए जो कि काफ़ी ज़्यादा सीनियर हो सका हो चुका हो और उसका काम यही हो केवल कंपनी के अंदर कि उसको वो अलग से कोई कॉस्ट ना ले, वो केवल ट्रेनिंग ही करवाए लोगों को, ठीक है। तो आप केवल उसको सैलरी के बेसिस पे आप क्या कर सकते हो, ट्रेनर को बेस रख सकते हो, है ना। तो ये सारे अप्रोचेस हैं जो कि आप लगा सकते हो, कोई भी सारी उसकी सैलरी में इंक्रीमेंट कर सकते हो, उसके प्रमोशन कर सकते हो। तो approach A B C D E इस तरीके से आपको एक लिस्ट बनानी जितने भी उसके अल्टरनेटिव्स हैं, बेस्ट अल्टरनेटिव, मतलब अभी यहाँ पर चूज नहीं करना है। उसके बाद में नेक्स्ट हेडिंग आपको क्या लिखनी है कि बेस्ट अल्टरनेटिव। अब यहाँ पर से आपको जो अच्छी लगे, अब मुझे तो मान लो कि यहाँ पर से सबसे अच्छी जो ये है ना, ये वाली मुझे लगी कि उसमें आपका जो आपका रेजिग्नेशन इंटरव्यू आपको ले लेना चाहिए। जैसे कि आपको सबसे पहले अगर कोई भी कंपनी छोड़ करके जा रहा है तो उससे आप एटलीस्ट उसका एक बार फिर से इंटरव्यू ले लो, उसको उससे बात कर लो, अच्छे से प्यार से बात कर लो कि क्या हो गया भाई, क्यों जा रहे हो, है ना, उसको उसको एम्पथाइज करने की कोशिश करो, उसकी प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करो, क्या तुम्हारा प्रमोशन नहीं हो रहा है या फिर तुमसे किसी ने आ, उल्टी सीधी बात करी या फिर तुमसे कोई किसी ने बदतमीजी से बात करी है या तो तुम्हारी सैलरी नहीं इंक्रीज हो रही है है ना, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, उसको बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है, कैंटीन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तुमको कौन सी फैसिलिटी नहीं मिल रही है, तो इस तरीके से आप उससे बहुत सारी चीज़ों का आप उससे पूछ सकते हो, उसका एक इंटरव्यू ले सकते हो। इससे आपको क्या होगा, आपको दो तीन बेनिफिट पता चलेंगे। एक तो अगर आपके हाथ में होगा तो आप उसके उसको उसकी जॉब को जाने से रोक सकते हो, यानी कि वो कंपनी छोड़ करके भागेगा नहीं, वो कंपनी में रुक जाएगा, ठीक है। एक तो आप उसको ये चीज़ के सांत्वना दे सकते हो कि उसको सेटिस्फाई कर सकते हो कि नहीं ठीक है, मैं तुम्हारी सैलरी में इंक्रीमेंट नहीं कर सकता, बट तुम्हारे जो भी वो इंसेंटिव्स हैं उनको बढ़ा देता हूँ, ठीक है, या फिर तुम तुम्हार तुम्हारी जो भी प्रॉब्लम उसको सॉल्व कर सकते हो। अगर तुरंत टू द पॉइंट मतलब कि अगर तुरंत तुरंत सॉल्व होने वाली होगी तो उसको तुरंत सॉल्व कर दिया जाएगा, अगर नहीं सॉल्व होने वाली रहेगी तो उसको क्या कर सकते हैं, एटलीस्ट कंपनी को तो पता चलेगा है ना कि वहाँ उसकी क्या प्रॉब्लम है, उसकी क्या प्रॉब्लम है, उसकी क्या वीकनेस है, है ना। जो शॉर्ट एनालिसिस होता है, शॉर्ट एनालिसिस में हम भी यही करते हैं ना कि हमको पता होता है कि कंपनी की क्या वीकनेस है, कंपनी की क्या स्ट्रेंथ है, तो इससे पता चल जाएगा इस इंटरव्यू से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर यही वाला रिकमेंड करूंगा। और दोस्त दूस आप लोगों को नहीं, आपको जो भी आपके दिमाग में मे भी कोई भी अलग सा भी आइडिया है तो इससे रिलेटेड किस तरीके से आपको क्या करना है, तो यहाँ पर मैं बेस्ट अल्टरनेटिव लिखूंगा as per my point of view, according to me, है ना। इसमें डैश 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 करके इसमें मैं कम से कम आधा पेज, एक पेज जितना भी हो सकेगा। फिर जस्टिफाई योर अप्रोच, मतलब कि आप अपने अप्रोच को जस्टिफाई करो कि क्यों क्यों मतलब कि क्यों आपने इस अल्टरनेटिव को चूज़ किया, इस अल्टरनेटिव को चूज़ करने का क्या मकसद है, ठीक है। तो इसको जस्टिफाई करना है, ठीक है, एटलीस्ट एक पेज के अंदर या फिर आधा आधा से एक पेज भर सकते हो इसमें आराम से, ठीक है। इतना ज़्यादा तो टाइम नहीं रहता कि इसमें बहुत सारे पेजेस भरे जाएं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि बेस्ट अल्टरनेटिव को चूज़ करने का आपको एक बताना है, अप्रोच अच्छा खासा बताना है, ठीक है। उसके बाद में अगर देखो सबसे लास्ट में कई कई एक Case Study में क्या होता है कि दिया जाता है क्वेश्चन के आंसर दिए जाते हैं। अब देखो यहाँ पर तो कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया, केवल यहाँ पर से बस यही पूछा गया कि किस तरीके से आप रिड्यूस कॉस्ट करोगे, ट्रेनिंग की कॉस्ट को कैसे रिड्यूस करोगे। तो यहाँ पर तो आप बता दोगे आसानी से, बट यहाँ पर क्या है कि आंसरिंग द क्वेश्चन में मतलब कि कभी कभार दो तीन नीचे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो फिर आपको उन सारे क्वेश्चंस का भी आंसर देना पड़ता है, ठीक है। तो उस इस सेशन के अंदर आप क्वेश्चन ए का आंसर दोगे, क्वेश्चन बी का आंसर दोगे, एटलीस्ट आधा आधा पेज भी दे दिया तो भी चलेगा, ठीक है। लेकिन ये सारा फॉर्मेट अगर आपने ध्यान में रख करके इसी तरीके से अच्छे से पॉइंट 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 वाइज लिखा हुआ है ना, तो आपके अच्छे ही मार्क्स आएंगे, ठीक है। तो I hope दोस्तों सारी चीज़ें क्लियर हो गया होगा। एक बार वीडियो को पसंद आया हो तो उसको प्लीज़ लाइक कर देना, ठीक है, क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत लगती है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। आप लोग वीडियो देखते हो बट चैनल को नहीं सब्सक्राइब करते। इससे कोई भी अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, कौन से ऐसे टॉपिक्स है जिसके ऊपर आप वीडियो चाहते हो, please at least let me know in the comment box, ठीक है। अगर आपको ये चाहिए कि एक बार फिर से रिवीजन करवा दिया जाए, जितनी भी Design Thinking है पहले ही सारी चीज़ें मैं वीडियोज़ बना चुका हूँ। अगर आपको फिर भी ऐसा लगता है कि अभी आपको एक बार फिर से रिवीजन की जरूरत है तो रिवीजन के लिए आप बोलो, मैं सारे वीडियोस का एक मतलब कि एक छोटा सा समराइज कर दूंगा एक बार अगर आप बोलोगे तो। लेकिन ठीक है, तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही रखते हैं, जिस हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you and bye. और दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you for watching this.